Welcome to Tax Master Class. I am Advocate Anthony Williams और आप देख रहे हैं Tax MasterClass. आज की वीडियो में सबसे पहले तो हम आपको बताना चाहते हैं कि एक Tax Dosti मैसेज हमने Imran Khan, Honourable Prime Minister of Pakistan, उनको दो साल पहले ये वीडियो की थी और इस वीडियो का मकसद ये था, और आज भी, आज की भी जो वीडियो है Tax MasterClass की, वो हम Honorable Prime Minister Imran Khan को कर रहे हैं, साथ में उनको गुड हेल्थ और वेल विशेस कर रहे हैं। ये आज की वीडियो में इन्फ्लेशन और महंगाई के जो है ना एक सिंपल आंसर बताएंगे और दो साल पहले जो ये वीडियो की गई थी इसमें जो बताया गया था और उसके रिजल्ट में फिर Honorable Prime Minister की जो गवर्नमेंट ने जो स्टेप्स किए थे वो मैं एक्सप्लेन करूंगा। इस वीडियो में एक सिंपल बात बताई गई थी कि लोग टैक्स नेट में क्यों नहीं आते, और टैक्स नेट में ना आने की वजह ये थी कि जो FBR है, जिसका काम है कि वो लोगों को, ऐसे लोग जो टैक्स नेट में नहीं आते लेकिन टैक्स टैक्सेबल इनकम कमाते हैं, उनको स्टेप बाय स्टेप, यानी सैलरीड पर्सन्स का बताया था कि कैसे उनको टैक्स नेट में ला सकते हैं जो नहीं है। इनकम फ्रॉम प्रॉपर्टी वालों का बताया था कि कैसे आप मुख्तलिफ डेटा बेसिस जो हैं, जो जैसे डीएचए है, बहरिया टाउन है, एलडीए है, इन डेटा बेसिस को कंपेयर करके आप इजीली आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि कौन लोग जो है रेंटल कमर्शियल प्रॉपर्टी रखते हैं। फिर बिजनेस के लिए सारी स्ट्रेटजी। तो अगर आप ये सात मिनट और थर्टी नाइन सेकेंड्स की वीडियो देखें तो ये मैसेज हमने Prime Minister को मार्च सोलह दो हज़ार उन्नीस को भेजा था, जिसके रिजल्ट में उसके बाद मार्च दो हज़ार उन्नीस के बाद FBR मालूमात के नाम से एक वेबसाइट बनी और वो सिस्टर वेबसाइट कहलाती है आयरस की। आयरस तो वो वेबसाइट है जिस पर आप आकर जो है लॉगिन करते हैं और अपनी टैक्स रिटर्न्स, विदहोल्डिंग स्टेटमेंट्स वगैरह फाइल करते हैं। ये डेट जो है आगे चली गई है। ये डेट जो प्रोफाइल वाली फाइलिंग है, आप प्रीवियस वीडियो में देख चुके होंगे कि थर्टीएथ जून दो हज़ार इक्कीस तक ये डेट चली गई है, आपके पास टाइम आ गया। मैं बात कर रहा था कि हमने एक सिंपल आइडिया दिया था कि जहां गवर्नमेंट के डेटाबेसेस और प्राइवेट सेक्टर के डेटाबेसेस जो पब्लिक है उनको कंपेयर करके टैक्स पेयर्स को इजीली जो है दो से तीन मिलियन टैक्स पेयर्स आइडेंटिफाई कर सकते थे। तो FBR ने बेसिकली FBR मालूमात के नाम से वेबसाइट बनाई और इसमें अगर लॉगिन करेंगे आप तो आपको पता चल जाएगा कि वो कौन कौन सी ट्रांजैक्शन है बैंक्स की, प्रॉपर्टी की, टैक्स फाइलिंग की, ट्रैवलिंग की और विद होल्डिंग्स की प्राइवेट सेक्टर की, जो आपके सीएनआईसी के अगेंस्ट हुआ। और अगर आप वही ना शो करें, जैसे FBR की वेबसाइट पर अगर आप जाएं तो FBR जो है क्लेम करता है कि जी ऐसे लोग हैं जो आ, अभी यहाँ ऐड लगेगा और ऐड में बेसिकली वो बताते हैं कि सात सत्तर लाख लोग हैं, सेवन मिलियन लोग हैं जिनसे विद होल्डिंग होती है। लेकिन तो मकसद कहने का ये है कि सिंपल मैसेज इमरान खान को, Honorable Prime Minister को दिया था कि आप मुख्तलिफ डेटा बेसिस को गवर्नमेंट के पास जो है उसको सीएनआईसी के अगेंस्ट कंपेयर करें तो आपको पता चल जाएगा कि फाइलर कौन है नॉन। और इंटरेस्टिंग बात यह कि उसके बाद से इस FBR मालूमात की वजह से बहुत सारे लोगों को टैक्स फाइलिंग करनी पड़ी है, क्योंकि उनको करनी चाहिए थी लॉ के मुताबिक, लेकिन जस्ट के कोई चेक एंड बैलेंस नहीं था। तो ये एक सिंपल आइडिया से FBR की एफर्ट्स हैं और FBR मालूमात जो प्राल basically Pakistan revenue automation limited को ये क्रेडिट जाता है, तो ये आइडिया हमने दिया था। ठीक है जी, आपको याद होगा कि टैक्स आसान ऐप जो है वो भी Tax Dosti ऐप के आइडिया के बाद आया था। तो आज जो मैं डिस्कस करना चाहता हूँ वो ये डिस्कस करना चाहता हूँ कि अगर हम जो है सर करें inflation, how to reduce inflation in Pakistan, तो इसका एक बिल्कुल सिंपल हल है जो ऑब्वियसली गवर्नमेंट जो है, गवर्नमेंट हर काम नहीं कर सकती और बहुत सारे काम गवर्नमेंट इनडायरेक्टली करती है, और Honorable Prime Minister को हमारे Tax Dosti और Tax MasterClass की तरफ से ये मशवरा होगा, ये नहीं कि टैक्स लगाए, बल्कि आप एज ए ऑडियंस जो ये वीडियो देख रहे हैं आप खुद डिसाइड करें कि Pakistan में पिछले साल आ, से पहले, यानी दो दो ट्वेंटी ट्वेंटी से पहले, अब टैक्स अब टैक्स ईयर ट्वेंटी ट्वेंटी वन चल रहा है, ट्वेंटी ट्वेंटी से पहले कितनी गाड़ियों के मॉडल थे, तो सिर्फ सुजुकी कंपनी, होंडा और जो है क्या कहते हैं टोयोटा थी। तो मोनोपोलीज जो हैं वो चाहे टोमेटो केचप हो, टोमेटो केचप भी अगर आप जाएं, बहुत बड़े सुपर स्टोर्स भी आप जाएं, मेगा स्टोर्स में भी जाएं, तो आपको चीज़ों की वैरायटी बहुत कम मिलती है। तो गाड़ियों की जैसे अब बहुत सारी कंपनीज इंक्लूडिंग एमजे कंपनी है इंग्लैंड की, वो आ गई है। तो स्क्रीन पे तो शायद अब आप और चीज़ें ना देख सकें, लेकिन बेसिकली जो है यहाँ पे एक आर्टिकल मैं निकाल लेता हूँ, लेकिन इस आर्टिकल को दिखाना मकसद नहीं है। गवर्नमेंट को, पीटीआई गवर्नमेंट को, Honorable Prime Minister को ये मैसेज पहुंचाने की जरूरत है कि ये जो प्राइसेस सेट होती हैं वो सिंपली सेट होती हैं जब मैन्युफैक्चरिंग या जो लोग इंपोर्ट करते हैं कोई चीज या जो लोग ट्रेड करते हैं उनकी मोनोपोलीज हो, और वो मोनोपोलीज जो हैं क्या कहते हैं अगर आप कंपटीशन से ख़त्म करते हैं। सिंपल एग्जांपल है, पॉलिटिक्स में बेहतर पॉलिटिक्स इसलिए आई है क्योंकि दो तीन पार्टीज जो पॉलिटिक्स पे पिछले तीस सालों से मोनोपोलाइज थी उनको उनको पीटीआई को, Pakistan तहरीक इंसाफ को जगह देनी पड़ी, और इस तरह से कंपटीशन की वजह से चाहे वो स्कूलिंग सिस्टम में हो, टोमेटो केचप के हवाले से हो या गाड़ियों की मार्केट में हो, या फिर हम आ जाते हैं आम आदमी की इस्तेमाल की चीज़ें जो आप ये देख सकते हैं वेजिटेबल में हो। Pakistan में प्रोडक्शन हमेशा पॉपुलेशन से ज़्यादा होती है, लेकिन उसकी जो सप्लाई है वो लिमिट कर दी जाती है। और अगर आप अलाउ करेंगे कि मुख्तलिफ लोग, यानी कि एक शख्स जिसके पास पचास हज़ार तीस हज़ार रुपए, वो अपना कारोबार शुरू करके फ्रूट और वेजिटेबल्स बेचना शुरू कर दे, या जो है क्या कहते हैं लोग ज़्यादा इन्वेस्टमेंट करके मैन्युफैक्चरिंग साइड पे आना चाहिए आ जाए, तो यही Pakistan में पॉसिबल नहीं है। Pakistan में बिजनेस स्टार्ट करना Honourable Prime Minister Imran Khan साहब पॉसिबल नहीं है, क्योंकि जो मोनोपलीज होती है, जो लोगों ने मोनोपलाइज कर ली है मुख्तलिफ प्रोडक्ट्स, सर्विसेज, वो सब जो है आ, वो अलाउ नहीं करते कि नए नए लोग आए। तो अगर किसी तरीके से अगले दो सालों में आप ये कामयाब हो जाते हैं कि आप एक्चुअली रास्ता बनाते हैं स्मॉल बिजनेसेस के लिए कि वो हर जगह मशरूम ग्रोथ हो, यानी हर आप इस बात से अंदाज़ा लगा लें कि जो सोसाइटीज़ होती हैं जैसे बहरिया सोसाइटी है, डी एच है और बहुत सारी सोसाइटी है, मैं पंजाब सोसाइटी में रहता हूँ गाजी रोड, तो यहाँ शॉप लेना भी एक मोनोपली है, यानी आपको ईजिली शॉप नहीं मिलेगी। फिर आपको आपने स्टोर खोलना है, यानी या आपने आप बार्बर की दुकान खोलनी है या आपने कोई रिपेयर मेंटेनेंस किया, तो आपको और बिजनेसेस अलाउ नहीं करेंगे और उनको जो है गवर्नमेंट और और इदारे गवर्नमेंट के एक तरह से हेल्प करते हैं ये मोनोपली कंटेन करने में। तो जिस तरीके से आपने प्रीवियस वीडियो में जनरल डेटा बेसिस लेके FBR मालूमात बना दी, तो इसी तरह अगर आप ओपन ऑनलाइन और मुख्तलिफ ऐप्स के थ्रू बिजनेस सेटअप करने की इजाज़त दे दें लोगों को, ताकि लोग विदाउट एनी हैसल और ये जो मोनोपली है इसको कम करने के लिए जो है लोग बहुत इजीली अपना बिजनेस सेटअप करें, तो इससे ये होगा कि अगर एक जगह पे फ्रूट एंड वेजिटेबल, जैसे फ्रूट एंड वेजिटेबल मार्केट में प्राइसेस इंतहाई कम होती हैं और जैसे जैसे उस मार्केट से जो है आप दूर जाते जाते हैं तो हर एक मार्केट में प्राइस बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। क्यों बढ़ जाती है? क्योंकि उन मार्केट्स में आपने सिर्फ एक या दो लोगों को अलाउ किया होता है कि वो गुड्स एंड सर्विसेज बेचें, तो मैक्सिमम लोगों को बिजनेस। और इसमें Honourable Prime Minister साहब जो मेन आइडिया है जिससे आप अनलीश करेंगे सारा पोटेंशियल, वो ये है कि अगर आप लोगों को अलाउ करेंगे कि वो अपने घर से बिजनेस कर सकें, और चूंकि इस वक्त कानून ऐसे हैं कि घर से बिजनेस करना पॉसिबल नहीं है, जो लोग घर से बिजनेस करते हैं उनको ये फैसिलिटी नहीं है, और ऐसे लोग जो ऐसे एरियाज जो अभी डेवलप नहीं है वहां भी बिजनेस नहीं कर सकते सेफ्टी के इशू, तो घरों से अगर बिजनेस करने अलाउ कर दें तो फॉर एग्जांपल लोग अपने घरों में जो है क्या कहते हैं वो सारी चीज़ें किसी तरीके से प्रोड्यूस करने की कोशिश करेंगे, वो मोनोपोलीज तोड़ने की कोशिश करेंगे जो सेलिंग पर है। अगर आपका एम्फेसिस होगा कि हर शख्स को, वैसे भी एक ओपन इकोनॉमी है, कैपिटलिस्ट इकोनॉमी है, तो एक ओपन इकोनॉमी में जहां आप लोगों की ये FBR मालूमात में लोगों की ट्रांजैक्शंस ट्रैक हो रही हैं, तो इसी तरह सप्लाई चेन में जिस तरह आप ट्रैक एंड वो उसका सिस्टम ला रहे हैं, तो आपको पता चलेगा कि बहुत कम बिजनेसेस को अलाउड है कोई भी बिजनेस करना, खासतौर पे कोई अच्छा बड़ा प्रॉफिटेबल बिजनेस, चाहे प्रॉपर्टी का है, चाहे टोबैको का बिजनेस है, कोई भी इंडस्ट्री है, उसके अंदर बहुत कम लोग हैं और इसमें गवर्नमेंट सेक्टर में बहुत सारे लोग बैठे हैं जो फैसिलिटेट करते हैं ताकि नए बिजनेसेस सेटअप ना हो। तो न्यू बिजनेसेस, न्यू एंटरप्रेन्योर्स को आप मौका दें और घर से बिजनेस, जैसे आपके पास कामयाब एक्सपेरिमेंट है कि जो आईटी के बच्चे हैं, आईटी फ्रीलांसर्स उन्हें कहें, या जो लोग ऑनलाइन काम कर रहे हैं वो Pakistan के लिए लाखों करोड़ों रुपए कमा के ला रहे हैं, उनकी टैक्सेशन में भी आपने कुछ ना कुछ प्रॉब्लम आप डाला है एग्जेम्पशन विड्रॉ करके, और बहुत सारी मोनोपली वाली इंडस्ट्रीज उनकी एग्जेम्पशन विड्रॉ नहीं हुई। एग्जेम्पशन के हवाले से इस चैनल पे अभी दो वीडियोस पीछे आप देख सकते हैं ट्वेंटी सिक्स ऑफ मार्च को। तो Honorable Prime Minister साहब, बेसिकली एक तो ये अच्छी बात है कि टैक्स अथॉरिटीज विजिलेंट हो रही हैं, डेटा बेसिस यूज करके और आगे एआई और बिग डेटा को यूज करके वो ट्रेंड्स मालूम कर रही हैं। तो साथ ही साथ जैसे आपने ये पैकेज कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री के लिए दिया है, इसी तरह आप लोगों को अलाउ करें कि वो एज लॉन्ग एज जो है ना कोई हैजिडस इंडस्ट्री ना हो तो घर में अपनी इंडस्ट्री स्टैब्लिश करें, अपनी मैन्युफैक्चरिंग, और उनको जो गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स हैं वो हैं वो हैसल उनको हरासा ना करें, लेबर डिपार्टमेंट है और वो इस तरह जो है लोग जब प्रोडक्शन करेंगे, इसकी सबसे कॉमन एग्जांपल ये है कि सोलर एनर्जी जब लोग प्रोड्यूस करना शुरू कर देंगे ज़्यादा क्वांटिटी में, तो आपका जो सर्कुलर डेट है, जो आपके सारे इलेक्ट्रिसिटी के इश्यूज है, वो सब है। तो लोगों को खुद से प्रोड्यूस करना की इजाज़त दें। जैसे यूट्यूब पे आके Tax Dosti की वीडियोस मैं एडवोकेट Anthony Williams बनाता हूँ, इसी तरह जो है क्या कहते हैं बहुत सारे लोग यूट्यूब पर अर्न कर रहे हैं और प्रोडक्शन कर सकते हैं। इस काबिल हो गए हमारे लोग, चाहे यंगस्टर्स हैं या सीनियर लोग हैं, कि वो प्रोडक्शन करके वो जो सेलिंग की मोनोपोली है, बेचने की जो इजाज़त है वो हर शख्स को दी जाए और उस पर क्वालिटी कंट्रोल और सब कुछ हो। लेकिन एक दफ़ा जब इतनी सारी कंपटीशन आ जाएगा तो बहुत सारी प्राइसेस जो है ना कम आ जाएंगे। अब बात मैन्युफैक्चरिंग की करते हैं। मैन्युफैक्चरिंग में भी आप देखिए आपके जितने इश्यूज हैं वो चाहे वो चीनी है, शुगर है, चाहे वो घी है, चाहे वो तंदूर है जो रोटी बनाते हैं, सब जगहों पर इशू जो है मेनली मैन्युफैक्चरिंग और प्रोडक्शन का है। आप प्रोड्यूस करने और सेल करने की इजाज़त ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को दें, फैसिलिटेट करें, इनकरेज करें, starting from electricity electricity produce करने की लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा इंकरेजमेंट करें, इन्वेस्टमेंट करें, उनको सोलर पैनल्स और पूरी पूरी हाउसिंग स्कीम्स को ये ऑप्शन दें कि वो जो है ख़ुद से बिजली प्रोड्यूस करके गवर्नमेंट को प्रोवाइड करे, बजाय कि बड़े बड़े प्रोड्यूसर। तो माइक्रो जो इस तरह की प्रोडक्शंस होंगी वो ये सेलिंग और ये प्राइस इश्यूज हर चीज़ में, सर्विसेज में भी, सिर्फ गुड्स में नहीं। जैसे आप अलाउ करें कि लोग मुख्तलिफ सर्विस बिजनेस शुरू करें, चाहे बार्बर बिजनेस है, चाहे रिपेयर शॉप है, कुछ भी है, मैक्सिमम लोगों को फैसिलिटेट करें कि वो घर से ऑपरेट करें, ताकि अगर रिपेयर मेंटेनेंस का कोई काम उन्होंने घर में शुरू करना है, एज लॉन्ग एज जो है ना वो, तो इस तरीके से आप मैक्सिमम वो जो है प्रोडक्शन करेंगे। जो न्यू हाउसिंग स्कीम्स, जो न्यू घर आप लोगों को दे रहे हैं, उसके अंदर भी अलाउ करें कि एरिया डेडिकेटेड हो, ताकि लोग वहीं पे प्रोडक्शन कर सकें, वहीं पे सर्विसेज प्रोड्यूस हो। तो इस तरीके से ये प्रॉब्लम, और इसकी अगर गवर्नमेंट एक वेबसाइट बना ले जो आप जो है लोगों को इनकरेज करें कि मुख्तलिफ एरियाज में आके बिजनेसेस लगाएं ताकि प्राइसिंग वो। इसमें आप देख सकते हैं कि मल्टीनेशनल्स पूरी दुनिया, पूरे Pakistan में उन्हें पता है कि उन्होंने अपना प्रोडक्ट एक दफ़ा पहुंचाना है, बाकी सेलिंग के लिए वो स्टोर्स वगैरह लोग खुद ही इन्वेस्ट करके ओपन कर लेते हैं उनके प्रोडक्ट को। तो इसी तरह लोगों को फैसिलिटेट करें कि वो मुख्तलिफ जगहों पर पहुँचे। जैसे Tax Dosti का विजन है कि Tax Dosti सेंटर्स होने चाहिए हर शहर में, ताकि लोग अपने टैक्स के प्रॉब्लम सॉल्व कर सकें। तो Honourable Prime Minister Imran Khan साहब को सेहत की भी विशेस और उनकी फैमिली को भी, और ये वीडियो अगर आप उनसे शेयर कर सकते हैं या इस वीडियो का क्लिप जहां मेन आइडिया ये है कि लोगों को प्रोडक्शन करने की इजाज़त हो, जो भी रिसोर्सेज उनके पास अवेलेबल है, और वो इस तरीके से सप्लाई इंक्रीज करें, कंपटीशन इंक्रीज करें, तो प्राइसेस खुद ब खुद कम होंगी। नेक्स्ट Tax MasterClass में आपसे मुलाकात होगी। Thank you very much.